भिलनी महा तपस्विनी शबरी जाको नाम मतंग मुनी कह कर गए तो है मिलेंगे राम सोने की चडिया माभारती और सत्य सनातन धर्म के सबसे आदर्ष पुरुष मर्यादा पुरुषोत्तम भगवान राम जो वर्षों की तपस्या के वाद रिशिमुनियों को भी नहीं मिलते मगर एक भिलनी शबरी के घर स्वैम चल के आके न सिर्फ दर्शन देते हैं बलकि उस भेलनी के जूठे बेर भी खाते हैं और बाबा तुलसी ने क्या खुब कहा है कि प्रबल प्रेम के पाले पढ़कर प्रभुका नियम बदलते देखा अपना मान भले टल जाए भक्त का मान न टलते देखा भाव नहीं तो कुछ भी नहीं है लाख करो गुणगान भाव के भूखे हैं भगवान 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 भाव नहीं तो कुछ भी नहीं है लाख करो गुणगान भाव के भूखे हैं भगवान भाव के भूखे हैं भगवान भाव के भूखे हैं भगवान एक थी शबरी भक्तन न्योचावर करके तनमन मतंग मुनी के संग में करती थी प्रभु का कीरतन मतंग मुनी के संग में करती थी प्रभु का कीरतन भागों से चुन चुन लाती प्रभु को फूल चड़ाती गंगा के पावन जल से रोज असनान कराती चरण धोके श्रीराम का करती चरण धोके श्रीराम का करती भाव के भोके हैं भगवान धैर ये एक ऐसा प्रसाद है जो इनसान को महान बना देता है मतंग मुनी मा शबरी से कह गए कि शबरी तेरे दरवाजे राम जरूर आएंगे और शबरी ने दस हजार साल तक प्रतिक्षा किया शबरी को देखने वाले ना सिर्फ उसे पागल कहते थे बलकि कहते थे ये कौन दिखात को दीमा नारी ते उत जाती है मूद भरी छिन भीतर बाहर होत छिन सुपसो नहीं बैठत एक खरी यही के तनमे कचुपीर भई ये वियोगिन मान समाही जरी अब जान पड़ी रगुनाथ के प्रेम की मूरती रूपी ये है शबरी मतंग शबरी को बताए बहु भांती समझाए सबर कर कुछ दिन शबरी मिलन के दिन अब आए राम जी तुमसे मिलेंगे मेरी कुटियां में आकर शबरी को धैरे बंधा कर समाधी लिये गुरुवर राम नाम में लिन हो गई गुरु से पाकर ग्यान भाव के भूखे हैं भगवान भाव के भूखे हैं भगवान भाव के भूखे हैं भगवान मा शबरी के गुरु महामुनी मतंग भगवान मा शबरी के गुरु महामुनी मतंग भगवान भाव कर रहे थे तब मा शबरी ने उनसे पूछा हे गुरुवर मुझे मेरे राम कहां मिलेंगे इस पर महामुनी मतंग ने शबरी को जवाब दिया कि शबरी हरे दुनिया राम को डूनती है मगर तू तो ऐसी खुशनसीब है कि तेरे दर्वाजे राम स्वैम चल कर आएंगे मा शबरी को अपने गुरु की बातों पर अटूट विश्वास हो गया मा शबरी हर रोज राहों पर फूल विज़ाती थी चुन चुन कर मीठे वेर चक चक कर इकठा करती थी ठाकि मेरे प्रभुश राम जब आएंगे तो बड़े प्यार से इसका भोग लगाएंगे राहों पर फूल भी बड़ी साउधाने से शबरी मा बिछाती थी शबरी मा सोचती थी कि मेरे गुर्वर कहके गए हैं कि मेरे घर मेरे राम जरूर आएंगे शबरी मा राहों पर दूर दूर तक खूल बिछाती कि प्रभुश राम के पैर में कहीं कोई काटा न चुप जाए राह पे फूल भिछाती वो मीठे वेर को लाती मेरे प्रभु राम आएंगे नैनों में सपने सजाती मेरे प्रभु राम आएंगे नैनों में सपने सजाती राम से प्रीत लगा के वो निश दिन राम पुकारे ओ मरिया बीती जाए रे के अखियां पंत निहारे जर जर हो गई काया तिर भी बसे राम में प्राण भाव के भूखे हैं भगवान बाव के भूखे हैं भगवान बाव के भूखे हैं भगवान बाव के भूखे हैं भगवान समय समय के साथ बीटता गया मा शबरी अब बुढ़ी हो गई मा शबरी की उम्र जैसे जैसे बढ़ती गई प्रभु श्री राम के प्रती उसका प्यार और भी ज़्यादा गहरा होता गया मा शबरी जो इस जन्म में तो भीलनी हुई थी मगर अपने पूर्व जन्म में वो एक बहुत बड़े राजा की रानी थी प्रियाग राज जहाँ पर कुम्भ का मेला लगता है एक बार वो अपने राजा के साथ उसी कुम्भ के मेले को देखने पहुँची अपने पूर्व जन्म में भी मा शबरी को प्रभु श्री राम से उतना ही जादा प्यार था उस वक्त रानी ने अपने पती से ये इक्छा जताई कि मैं बाहर जाकर संत महात्माओं के साथ भजन कीर्टन करूंगी जिस पर उसके राजा पती ने ये कहकर मना कर दिया कि एक महारानी को इस तरह के छोटी लोगों के साथ बैठना शोगा नहीं देता ये बात महारानी के हरदय में चुब गई महारानी ने गंगा के पानी में जाकर अपने प्राण त्याग दिये और इश्वर से कहा हे मेरे प्रभू हे मेरे राम इस जन्म में तो आपने मुझे बहुत खुबसूरत बनाया है अगले जन्म में चाहे मुझे कुरूप बना देना इस जन्म में आपने मुझे उच्चि कुल में जन्म दिया है अगले जन्म में चाहे तुम मुझे भीलनी बना देना मगर हे प्रभु मेरा अगला जन्म जब भी हो मुझे ये सोधाग जरूर देना कि मैं तुम्हारे नाम को चपू मैं तुम्हारा नाम लू मुझे पर कोई पंधन न हो वो राजकुमारी अगले जन्द में माशबरी बनी वही माशबरी जो कुटिया में प्रभु श्री राम की राह देख रही थी वो सुन्दर आसन लगाके स्वक्ष कुटिया को सजाके राह आचल से बुहारे प्रभु का ध्यान लगाके और ना अब तड़ पाओ राम मेरे आभी जाओ दरस बिन शबरी व्याकुल राम मेरे जरस दिखाओ दरस की आस लगी मेरे प्रभु जी पून करो अर्मान भाव के भूखे है भगवान भाव के भूखे है भगवान भाव की भूखे है भगवान अजगर करे न चाकरी पंची करे न काम दास मलू का कह गए सब के दाता राम और हम सब के परम पूज्य बाबा तुलसी दास ने राम चरित मानस में भी कहा है राम से बड़ा राम का नाम और यही काम माता शब्री दिन रात कर रही थी बस वो एक ही बात बार बार बोले जा रही थी कि मेरे राम आएंगे मेरे राम आएंगे वो हर वक्त हे राम हे राम बोलती रहती थी प्रभो श्री राम जब अपने भाई लखन के साथ माता सीता की खोज में वन में दर दर फटक रहे थे उनके कानों में ये आवाज खुंजी उन्होंने अपने भाई लखन से कहा प्रियनुज ध्यान से सुनो मेरी एक माता है जो वर्षों से मेरी प्रतिक्षा कर रही है मैं भी अपने माता को देखने के लिए बहुत व्याकुल हो रहा हूँ चलो अनुज माता शबरी की कुटिया में चलते हैं प्रभू श्री राम माता शबरी की कुटिया में आते हैं माता शबरी की नजर जब प्रभू श्री राम के उपर पड़ती है तो माता की आँखों से खुशियों के आँसु धारा प्रवा पहने लगते है माता शबरी रो रो के कहने लगती है मेरे राम आप आगए मेरे राम आप आगए आँसु भरी आँखों से मा शबरी प्रभु श्री राम और वीर लखन को देखे जा रही थी दोनों हाथों को जोड़ कर दोड़े दोड़े मा शबरी ने प्रभू श्री राम के पैर पकड़ लिये और कहने लगी मेरे राम मैं तो दो जन्मों से आपकी प्रतिक्षा कर रहे थी लोग मुझे पागल बुला रहे थे मेरे गुरु देव ने मुझे कहा था राम लक्षमन के साथ एक दिल्थिरी कुटिया में सरूर आएंगे सरूर आएंगे राम संग लखन को आते देखी प्रभू को मुसकाते प्रभू के पास में आई कुटिया से दोड़ लगाते प्रभू के पास में आई उटिया से जोड लगाते राम से मिलन हुआ जब तो शबरी सुध बुध खो गई प्रभू के पाम पकड़के भाव में विहवल हो गई प्रभू के पाम पकड़के भाव में विहवल हो गई खुशी के आंसों से पगधोए भक्त न शबरी समान भाव के भूखे हैं भगवान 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 मित्रों मैं रविराज आप सबको आज एक बात बताना चाहूंगा वो बात जो मुझे मेरे गुरुदेव फरीद हसन खान साहब ने बताई है और वो बात ये है कि इश्वर को हमारी जरुवत नहीं है हमें इश्वर की जरुवत है इश्वर हमारे बिना भी पूर्ण है मगर हम इश्वर के बिना हमेशा ही अपूर्ण है हम पैदा तो इनसान के रूप में होते है मगर अंत में हमें उसी परमात्मा के पास जाना होता है इसलिए हमें जीवन में हर वो कार्य करना चाहिए जो इश्वर को पसंद हो और इश्वर को सिर्फ यही पसंद है कि हम नेक दिल बनें दयालू बनें और सदैव ही अच्छाई के मार्क पर चलें चाहे कितनी भी कठिनाई क्यों न हो और हमेशा अपने परमात्मा को याद करते रहें चाहे इश्वर के रूप में चाहे अल्ला के रूप में गुरुनानक देव जी के रूप में चाहे इसा मसी के रूप में जो भी इंसान इश्वर को याद रखता है वो कभी जीवन में किसी का बुरा नहीं कर सकता बुरा करना तो दूर की बात है वो किसी का बुरा सोच भी नहीं सकता है उसका मन हमेशा साफ और शांत रहता है मन हो गर निर्मल संजय प्रभुजी तोड़े आते प्रसाद की बात करें क्या वो जूठे बेर भिखाते तशाद की बात करे क्या वो जूठे बेर भिखाते बात है सची लेकिन हम सब इससे हैं अन्जान भाव के भूखे हैं भगवान भाव के भूखे हैं भगवान भाव नहीं तो कुछ भी नहीं है लाख करो गुणगान भाव के भूखे हैं भगवान भाव के भूखे हैं भगवान इस कथा के लेखक, पंडित संजे तिवारीची, साउंड इंजीनियर, श्री कैलास्ड इन्रियाल जी, मैक्स स्टूडियो दिल्ली, संगितकार लव्ली शर्मा, मैं आपका अपना रविराज, और भी मिजिक परिवार की तरफ से, आप सब ही को कोटी-कोटी प्रणाम करता हू किसी भी तरुटी के लिए, हम श्रमा चार्थी हैं बलाओ भक्त और भगवान की